हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जब भी हम कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं तो हम एक चीज़ लेको लेकर के बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि जो हम फाउंडेशन बना रहे हैं उसमें हमको जो steel डालना है वो किस तरीके का डालना है। उसके बाद हम ये इस बात को लेकर भी बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि हमको कितना कंक्रीटिंग करना है, मसाला किस तरीके का बनवाना है, डेप्थ क्या रखनी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब हम फाउंडेशन बनाते हैं तो फाउंडेशन में हमारा जो पहला प्रोसेस होता है एक्सकावेशन प्रोसेस, उसको किस तरीके से करना है और बाकी सारी चीज़ों को हम डिटेल से समझेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तो ये वीडियो बहुत ही आपके लिए यूजफुल है, आप बहुत कुछ आपको जो है इस वीडियो से सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों क्या है कि मान लीजिए कि जब आप अपना कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपका आता है एक्सकावेशन प्रोसेस। एक्सकावेशन प्रोसेस पे मैंने डिटेल वीडियोस कई सारे बनाए हैं, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी वीडियो को देख सकते हैं। एक्सकावेशन प्रोसेस करने के बाद सबसे पहले आप इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं कि हमको कितना मोटा steel यूज करना है अपना जाली बनाने के लिए, यानी कि जो आप वीडियो में देख रहे हैं इसको Footing mesh बोला जाता है। तो ये Footing mesh किस तरीके का बनाना चाहिए कंस्ट्रक्शन में, इस चीज को लेकर बहुत सारे लोगों में कंफ्यूजन है। कुछ लोग इस तरीके का भी Footing mesh बनाते हैं जैसा कि आपको इमेज के माध्यम से दिखाया जा रहा है। तो देखिए इस तरीके का Footing mesh जिसमें बिल्कुल प्लेन प्लेन सरिया पड़ा हुआ है, कहीं पर हुक्स प्रोवाइड नहीं किए गए हैं, एल प्रोवाइड नहीं किया गया है, तो ये भी कंस्ट्रक्शन में यूज होते हैं और ये भी यूजफुल हैं। लेकिन भूकंप आने के समय इनका रोल थोड़ा कम हो जाता है, ये कम इफेक्टिव रहते हैं। इसलिए अभी क्या है, कंस्ट्रक्शन में जो मेश यूज हो रहा है फुटिंग के लिए वो आपको वीडियो के माध्यम से दिखाया जा रहा है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके का जो है ये हुक्स बनाया गया है। अब इस हुक्स को समझिए, ये हुक्स 90 डिग्री पर बैंड होना चाहिए, उसके बाद कम से कम 3 से 4 इंच होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। ये दो इसके लिए क्राइटेरिया है। अब अगला सवाल ये आता है कि हमको कितना मोटा सरिया यूज करना चाहिए। तो देखिए आप यहाँ पर मिनिमम जो अगर हम बात करें तो कम से कम 10 mm का सरिया तो होना ही चाहिए। पर अगर आपका कंस्ट्रक्शन ग्राउंड फ्लोर और सिर्फ फर्स्ट फ्लोर तक का है तो आप 10 mm का सरिया डाल सकते हैं। लेकिन फ्यूचर में आप G plus two, G plus three बनाएंगे या फिर आपका एरिया बड़ा है या फिर आप रेसिडेंशियल पर्पज से घर बनवा रहे हैं तो वहां पर आपको कम से कम 12 mm का तो सरिया डालना चाहिए। लेकिन अगर मिनिमम क्राइटेरिया की बात करें तो कम से कम 10 mm सरिया का ये बना होना चाहिए steel. अब steel बनने के बाद ये जो आपको स्पेसिंग दिख रही है, यानी एक सरिया से दूसरे सरिया के बीच, ये कम से कम 5 से 6 इंच होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। और मैंने आपको बताया कि steel आपको 10 mm का यूज़ करना है, स्पेसिंग 5 से 6 इंच ही रखना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं रखना है। अब जो आपने एक्सकावेशन किया है तो गड्ढा आप जो खोदते हैं, जो आप गड्ढा बनवाते हैं, वो कई तरीके से बनवाते हैं। देखिए, आपका छोटा घर बन रहा है, आपका एरिया कम है, आपका रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट है, तो तीन, तीन फीट भी आप साढ़े तीन फीट डीप जाते हैं, आपके यहाँ की मिट्टी अच्छी है, उसका लोड बेयरिंग कैपेसिटी अच्छा है, तो तीन फीट तो आपके लिए एनफ है, आप कर सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा बेहतर कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं आप, तो आपको एक फीट और डीप जाना चाहिए, यानी कम से कम आपको चार फीट तो डीप जाना ही चाहिए। चार फीट बाई चार फीट बाई चार फीट का आपको गड्ढा बनवाना चाहिए, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई चार चार फीट की आपको ऊंचाई, सॉरी नहीं, गहराई चार चार फीट आपको रखनी चाहिए। और उसके बाद अगला सवाल यह है कि आपको इसमें concrete कैसा यूज करना चाहिए। तो मैंने आपको बताया steel क्या यूज करना है, उसमें स्पेसिंग क्या रखनी है, लेकिन जब आप इसमें कंक्रीटिंग करेंगे तो कंक्रीटिंग किस तरीके का होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से आप, अगर आपका छोटा प्रोजेक्ट है, रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट है, तो आप एम ट्वेंटी रख सकते हैं, लेकिन आप एम ट्वेंटी फाइव अभी लोग ज़्यादा जो है प्रेफर्ड कर रहे हैं, तो वो भी अच्छा है, आप एम ट्वेंटी फाइव भी रख सकते हैं। लेकिन अगर आपका छोटा प्रोजेक्ट है तो आप एम ट्वेंटी रखें, यानी एक डेढ़ तीन का रेशियो रखें। एक बैग अगर आप सीमेंट यूज कर रहे हैं तो डेढ़ बैग आप सैंड यूज करें और तीन बैग आप एग्रीगेट यूज करें। इस तरीके से भी अगर आप मिक्स बना के, concrete मिक्स बना करके अगर कंक्रीटिंग करते हैं तो भी आपके कंस्ट्रक्शन में स्ट्रेंथ से रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब हमने आपको concrete मिक्स तो बता दिया कि आपको कितना concrete मिक्स रखना चाहिए, लेकिन उसकी ऊंचाई क्या रखनी है, यानी कि कितना मोटा आपको मसाला बिछाना चाहिए, कितना मोटा आपको कंक्रीटिंग करना चाहिए। तो अगर स्टैंडर्ड तरीके की बात करें तो कम से कम आपको एक फीट यानी तीन सौ mm तक कंक्रीटिंग करनी चाहिए। चाहे आप आइसोलेटेड फुटिंग कर रहे हो तो उसके लिए भी सबके लिए अलग-अलग क्राइटेरिया बनाए गए हैं, लेकिन एक नॉर्मल फुटिंग अगर आप कर रहे हैं तो आपको कम से कम तीन सौ mm रखना चाहिए। नहीं तो अगर आप आइसोलेटेड कर रहे हैं, ट्रेपोजाइडल कर रहे हैं, स्टेप फुटिंग कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको इंजीनियर से सजेस्ट लेना चाहिए। इंजीनियर से ड्राइंग में मेंशन करके इंजीनियर हर सारी चीज़ों को देता है। तो इस तरीके से अपने कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहिए। अब कुछ आपको टिप्स देना चाहूँगा, उस तरीके के टिप्स, जैसे कि आपको एक्सकावेशन कैसे करना है। हम अपने, हमने अभी आपको पहले बताया कि आपको डेप्थ रखनी है चार फीट बाई चार फीट बाई चार फीट का। तो अब लोग बस सुन करके इसी तरीके से अपना गड्ढे को बनवा देते हैं। प्रॉब्लम क्या आती है जब उसमें उतर करके आपके मिस्त्री या contractor को काम करना होता है। तो उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, हर साइट्स पे भी बोलता हूँ, ड्राइंग में भी मेंशन करके देता हूँ कि आप चारों तरफ छः छः फीट, छः छः इंच का कम से कम गैप लेकर के चले। देखिए, गैप दो पर्पज से दिया जाता है। गैप इन द सेंस कि अगर आपको चार फीट बाई चार फीट बाई चार फीट कहा गया है तो आप डेप्थ तो चार फीट रखें, लेकिन लंबाई और चौड़ाई में छह छह इंच और बढ़ा लें, यानी साढ़े चार, साढ़े चार फीट बाई साढ़े चार फीट कर लें। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? इसके दो बड़े रीजन हैं। पहला रीजन ये कि मैन पावर को उतर के काम करने की थोड़ी स्पेसिंग मिल जाती है। दूसरा, आप आसानी से शटरिंग प्रोवाइड कर पाएंगे।
शटरिंग नहीं देंगे तो आपका concrete डायरेक्ट मिट्टी के टच में आएगा, तो आपको उससे बचना इसलिए कहा जाता है। प्रॉपर शेप आए, आपका concrete वेस्ट ना हो, एक प्रॉपर शेप में आपका लोड भी डिस्ट्रीब्यूट हो, उसके लिए आपको क्या करना है कि प्रॉपर तरीके से शटरिंग प्रोवाइड करनी चाहिए। तो शटरिंग जब प्रोवाइड आप कर देंगे उसके लिए आपको स्पेस चाहिए, इसलिए आपको छह इंच छोड़ने के लिए कहा जाता है। दूसरा चीज, अगर आप चार फीट बाय चार फीट बाय चार फीट का गड्ढा कर देंगे और Footing mesh भी अगर आप चार फीट का बना देंगे, और जब Footing mesh को आप फुटिंग जो आपका फाउंडेशन गड्ढा है जो उसमें आप डालेंगे, तो आपका जो रेनफोर्समेंट है, वो जो आपकी steel है, वो मिट्टी के संपर्क में आने लगती है, क्योंकि वो मिट्टी से टच जाता है, क्योंकि जितना आपने गड्ढा खोदा है उतना ही बड़ा तो आपने steel काटा हुआ है। तो अब प्रॉब्लम ये आती है कि आपकी steel मिट्टी के संपर्क में आने से, मॉइस्चर लगने से आपकी steel में जंग और रस्ट लगता है, आपका लोहा खराब होने लगता है, जिसकी वजह से आपको फ्यूचर में ढेर सारी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिलती हैं। तो इसलिए आपको कहा जाता है कि आप दोनों तरफ छह छह इंच एक्स्ट्रा लेकर के चलें। उसके बाद एक्सकावेशन प्रोसेस होने के बाद, यानी जब गड्ढे की खुदाई हो गई, तो पहले उसकी प्रॉपर ड्रेसिंग कर दें, यानी चारों तरफ से उसको एक शेप में काट दें। ऐसा नहीं है कि हमने ऊपर से फीते से नापा तो साढ़े छह, साढ़े चार फीट है और जब डेप्थ में नीचे जाके नाप रहे हैं तो वो तीन फीट भी नहीं मिला, क्योंकि आपने टेपर गड्ढे को खोदा है। तो उसकी प्रॉपर ड्रेसिंग करके आपको वो चार, साढ़े चार फीट बाई साढ़े चार फीट करना है। उसके बाद आपको सबसे नीचे मिट्टी के ऊपर ज़्यादा बेहतर है कि आप कम से कम तीन से चार इंच तक बालू की फिलिंग करें, बालू डालें और अच्छे तरीके से कॉम्पैक्ट करें। उसके ढेर सारे फायदे हैं, उसके लिए मैंने एक सेपरेट Video बनाया है, आप उस Video को जाकर के हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो आपको तीन से चार इंच पहले उस पर क्या करना है कि सैंड फिलिंग करनी है। सैंड फिलिंग करने के बाद आपको कम से कम तीन इंच से चार इंच का आपको पीसीसी करना है, प्लेन सीमेंट concrete करना है, एक चार आठ की रेशियो से। उसके बाद आपको Footing mesh रखना है। जिस तरह आप इस Video में देख रहे हैं, Footing mesh के नीचे कवर ब्लॉक नहीं लगाया गया, यहाँ पर ईटा लगा दिया गया है, रेड ब्रिक यूज किया गया, तो आपको रेड ब्रिक नहीं यूज करना है। एक तो जहां जहां पर concrete होना चाहिए वहां पर रेड ब्रिक है। रेड ब्रिक हमारे concrete के मुकाबले कमजोर है, वहां पर लोड आएगा तो वहां से आपका स्ट्रक्चर फेल भी हो सकता है। दूसरा, उसमें पानी एब्जॉर्ब करने की प्रॉपर्टीज है, तो वो आपके concrete से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता रहेगा, आपका concrete में पानी की कमी आएगी तो वो जो है आपका concrete वीक हो जाएगा। उसके बाद शटरिंग लगाएं, वाइब्रेटर लगाएं और अगले दिन से प्रॉपर तरीके से उस पर आप क्यूरिंग भी करें। देखिए, Video पसंद आया तो प्लीज़ Video को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दें। Thank you.